Hello everyone, Air Force School Teacher Recruitment permanent post आई है, salary जो है 45,000 से भी अधिक आप लोगों को यहाँ पर दी जाएगी, 21 से 50 वर्स तक की उम्र के candidate यहाँ पर form apply कर सकते हैं, TAT या CTAT जो है यहाँ पर बिल्कुल नहीं चाहिए, नहीं कोई fees यहाँ पर लगेगी, तो चलिए मेन वेबसाइट पर चलेंगे, Air advertisement देखने को मिलेगा, Air Force School विमान नगर, नीचे आप आएंगे तो vacancy आपको देखने को मिलेगी, तो यह जो है विमान नगर जो है वो कहाँ है, तो पूने में है, PZT English की regular vacancy है, Mathematics की regular है, TZT की regular vacancy है, HWT की regular vacancy है, और helper की भी जो है यहाँ पर female candidate के लिए जो vacancy है, वो बिल certification क्या चाहिए, PZT के लिए master degree, 50 प्रतिशत अंकों के 7 में, आपके बस beard होना चाहिए, उसके बाद PZT mathematics के लिए master degree, math में, और 7 में beard, TZT के लिए जो है यहाँ पर master degree हो, या फिर bachelor degree हो, English के लिए 50 प्रतिशत marks के 7 में, और 7 में beard, उसके बाद TZT, HWT, तो इसके लिए जो है master degree या फिर bachelor degree आपके पास होनी चाहिए, 50 प्रतिशत marks के 7 में, 7 में diploma in counseling from a teacher recognized university of BA या BSC psychology with educational psychology या counseling psychology, ठीक है, या आपके पास होनी चाहिए, या आपके पास होनी चाहिए, या आपके पास diploma होना चाहिए, next जो है helper की जो vacancy है, केवल female के लिए है, no education qualification, कोई education qualification जो है, यहाँ पर ऐसा नहीं, बाकी जो है, यहाँ पर जा सकते हैं, उम्र जो है, यहाँ पर helper के लिए 21 से 40 है, बाकी जितनी भी post है, सभी के लिए 21 से 50 वर्स उम्र है, और salary जो हो आप देख सकते हैं, TZT, PZT के लिए जो salary है, यहाँ पर क्या लिखी गई है, तो pay scale जो है यहाँ पर PZT, English, Math Mathematics के लिए 45,000 से भी अधिक आपकी salary यहाँ पर रहेगी, TZT के लिए यहाँ पर salary 43,000 तक रहेगी, और उसके बाद TZT, HWT के लिए यहाँ पर, यहाँ पर psychology में अगर आप trained graduate teachers के लिए apply करते हैं, तो यहाँ पर 43,000 आपकी salary है, helper के लिए 17,000 आपकी salary रहेगी, तो यहाँ प आपको यहाँ पर email करना होगा अपना bio data, clearly जो है उसमें mention होना चाहिए, आपकी education qualification, आपकी date of birth, अगर experience है तो लिखे, नहीं है, क्योंकि यहाँ पर experience जरूरी नहीं है, contact number लिखे, और जितने भी document है, उसके साथ attach करके, और इस email address पर आपको send कर देना है, 17 नवंबर 2023 तक, ठी तो यह चीज जो है आप समझ गये होंगे, आपको email करना होगा, bio data जिनको नहीं पता है, google पर आप सर्च करेंगे, तो आपको latest bio data जो है वो बिलकुल मिलेगा, और उसे ही देखकर आप लोग या तो type करें या करवा ले, और आप लोगों को अपने जितने भी document है, उसके साथ में इस address पर भेज देना है, इतना ही आप लोगों को करना है, तो यह इसकी main website रहेगी, यह main website है, और यहाँ पर आप लोगों को, left side में आप देखेंगे, internal complaints and committee के नीचे ही है vacancies, इस पर आप लोगों को click करना है, नीचे आना है, और यह जो है आपके सामने होगा, notification, air force school विमान अगर पूने कहा है, महरास्टर में है, जो भी interested candidate है, क्योंकि permanent है, regular vacancy है, salary काफी, अच्छी है, ठीक है, और English, Mathematics, PZT के लिए, और TZT के लिए, यहाँ पर English और psychology के जो भी candidate है, उनके लिए vacancy है, helper, female के लिए vacancy है, तो ऐसी ही vacancy के लिए बिलकुल जोड़े र करें, ताकि YouTube की तरब से आपको notification समय पर मिल सके, और date ना निकल पाए, और आप लोगों को जो है application करने में आसानी रहे, मिलेंगे next video में, thank you